के स्टूडेंट ध्यान देंगे। आज geography चैप्टर 1 के संबंध में आपको बताने जा रहे हैं। इसके पूर्व भी geography चैप्टर 1 के संबंध में आपको मृदा के संबंध में, मिट्टी के संबंध में आपको बताए थे, मृदा और मिट्टी के संबंध में बताए थे। अब उसी चैप्टर में आगे आपका टॉपिक है जल। क्योंकि जल एक प्राकृतिक रूप से महत्वपूर्ण संसाधन है और यह एक ऐसा संसाधन है जो कि नवीकरणीय है। तो नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधन के संबंध में आपको geography एक्सरसाइज 1 में बताया गया था। geography एक्सरसाइज 1 में बताया गया था। geography एक्सरसाइज 1 में बताया गया था कि नवीकरणीय संसाधन वे संसाधन होते हैं जिसका पुनः निर्माण किया जा सकता है, लेकिन अनवीकरणीय संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनको पुनः निर्माण करना बड़ा ही मुश्किल है। उसको निर्माण करने में हजारों हजार वर्षों का समय लग जाता है। लेकिन नवीकरणीय संसाधन निर्माण होते रहता है ऑटोमेटिक प्राकृतिक रूप से, जैसे सूर्य की रोशनी, हवा और जल। जल भी एक नवीकरणीय संसाधन है, लेकिन फिर भी यह बड़ा ही महत्वपूर्ण है। आज पूरे विश्व में जल का एक समस्या बना हुआ है, क्योंकि जानते ही हैं कि हमारे भूपृष्ठ पर 3/4 भाग जल से घिरा हुआ है। हमारे भूपृष्ठ का 3 भाग जो है वह जल से घिरा हुआ है और जल से घिरा हुआ होने के कारण भी हम इस पृथ्वी को, भूपृष्ठ को जल ग्रह भी कहते हैं। आज से लगभग है ना बहुत वर्षों पूर्व ऐसा मानते हैं कि जीव जंतुओं का उत्पत्ति सागरों से ही हुआ था। जीव जंतु का उत्पत्ति सागरों के तल से ही हुआ था। तो यह समझ सकते हैं कि जल कितना महत्वपूर्ण है। लेकिन यहाँ जल जो हम लोगों के पास पाया जाता है वो जल दो प्रकार के जल पाया जाता है। एक जल जो है वह लवणीय जल होता है। लवणीय जल जो होते हैं वो क्या होते हैं? खारा होता है, नमकीन होता है। लवणीय जल खारा होता है, इसमें नमक का अधिक मात्रा होता है। यह जल हम लोगों को पीने योग्य नहीं होता है। सागरों का जल लवणीय जल होता है, इसमें नमक इस जल से बनाया जाता है। लेकिन अलवणीय जल जो है यह बहुत ही कम है। यह हिमालय के हिमानियों में पाया जाता है और यह उससे ढका हुआ है। तो यह जल बहुत ही कम मात्रा में है, इसका प्रतिशत बहुत ही कम है और कम होने के कारण पेयजल जो है बहुत कम उपलब्ध है और इसको हम लोगों को संजो करके सही रूप से उपयोग करना चाहिए, क्योंकि यह लवणीय जल अगर समाप्त हो जाएगा तो जीवन संभव नहीं है। और अलवणीय जल जो है वो भी अंदर अंदर पेड़ पौधे या अन्य जो वो जल जो है वो अपने आर्द्र बना करके और उसे जीवित रखने का कार्य करता है। तो इस प्रकार से लवणीय जल जो होते हैं पाए जाते हैं, मुख्य रूप से हिमालयों में पाया जाता है। पुनः वर्षा का जो जल होता है वह लवणीय जल होता है और पुनः नदियों में जो जल पाया जाता है वैसे नदी जो हिमालय से निकलते हैं, जो हिमालय से निकलते हैं उस नदी में भी लवणीय अलवणीय जल प्राप्त होता है। तो इस जल को हम लोगों को दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। खासकर विश्व का बहुत ऐसा महादेश है जहां लवणीय जल का समस्या बना हुआ है, जैसे पश्चिमी अमेरिका, पूर्वी अमेरिका, ऑस्ट्रिया, भारत का भी बहुत सारा भाग में जल जो है एक लवणीय जल, अलवणीय जल जो है एक समस्या बना हुआ है। ये सारे देश जो है, ये सारे प्रदेश जो है वो अपने अलवणीय जल के लिए दूसरे पर निर्भर करते हैं। क्योंकि जल एक ऐसा महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है कि इसके बिना जीवन संभव नहीं है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि इस जल को हम लोगों को बचाव करके रखना चाहिए, हिफाजत करना चाहिए और इसका दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। क्योंकि जानते हैं कि एक टपकता हुआ नल एक वर्ष में तो इस प्रकार से, और यही जो अलवणीय जल है इसी जल से कृषि कार्य, सिंचाई का कार्य, उद्योगों में के काम में लाया जाता है। तो इस प्रकार से यह जल काफ़ी मूल्यवान है और यह जल हम लोगों को हिफाजत करके रखना चाहिए, इसका सुरक्षा करना चाहिए, इसे बर्बाद नहीं करना चाहिए। साथ साथ यह भी हम ध्यान देंगे कि जल का मात्रा न तो घटता है, जल का मात्रा न तो घटता है न बढ़ता है, केवल इसके रूप में परिवर्तन हो जाता है। वह रूप में परिवर्तन क्या हो जाता है? बरसात के दिनों में हम लोग सभी जगह देखते हैं कि है ना, जो आहार पोखरा रहता है जल से भरा हुआ रहता है, पेड़ पौधे हरियाली दिखाई पड़ते हैं, लेकिन यही गर्मी के दिनों में सारा जो है आहार पोखरा सूखा हुआ दिखाई पड़ता है, मैदान जो है वह सूखा हुआ दिखाई पड़ता है, पौधे पतझड़ हो जाते हैं। आखिर यह जल कहाँ चला जाता है, जल क्या हो जाता है, इसको हम लोग ध्यान से समझें। यह जल जो है वह वाष्प के करण के कारण है ना, वाष्प बन के गर्मी के से है ना ऊपर कुछ चला जाता है, कुछ जमीन के अंदर चला जाता है, और इस तरह से जल जो है ऊपर धरातल पर भूपृष्ठ पर दिखाई नहीं पड़ता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जल की मात्रा जो है वह कम हो जाता है, जल के रूप में आकार जो है वह क्या है, परिवर्तन केवल हो जाता है, जो हम और परिवर्तन होने के कारण हम लोग इस जल को नहीं देख पाते हैं। तो इस अंत में यही कहना चाहते हैं कि इस जल को बचाव करना, सुरक्षा करना हम लोगों का परम कर्तव्य बनता है। इसके बिना जीवन संभव नहीं है। इसी पर।
ये होमवर्क है, इसमें दो क्वेश्चन है। जल के महत्व पर प्रकाश डालें। दूसरा क्वेश्चन है जल संरक्षण के उपायों का संक्षिप्त रूप में वर्णन करें। यानी जल जो इतना महत्वपूर्ण हम लोगों के लिए है, तो इस महत्वपूर्ण जो संसाधन है इसको बचाव करना, सुरक्षा करना हम लोगों का परम कर्तव्य बनता है कि किस प्रकार इस जल को हम बचाव करके रख सकते हैं ताकि हमारे आने वाले भावी पीढ़ी भी इसके लिए मोहताज न हो जाए, भावी पीढ़ी के लिए यह जल नहीं रह पाए, और यह जल नहीं रहेगा तो जीवन भी संभव नहीं है। तो किस प्रकार से हम लोगों को बचाव करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए, इसके बारे में संक्षिप्त रूप से वर्णन करें। इसके बारे में आपको यही लिखना है कि जल एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है और यह नवीकरणीय संसाधन है। लेकिन जल दो प्रकार के होते हैं, एक लवणीय जल और एक अलवणीय जल होते हैं। लवणीय जल जो होते हैं वो खारा जल होते हैं जो कि पेय पदार्थ नहीं है। लेकिन अलवणीय जल जो है वो मीठा जल है जो कि मात्रा बहुत कम है, जो कि हिमालय के हिमाद्री से पाया जाता है और उसी हिमालय के हिमाद्री से कुछ नदियों में वह जल, मीठा जल पाया जाता है, जैसे गंगा का जल या कुछ अन्य नदी जो हिमालय से निकला हुआ है उसे वह जल मीठा जल है जो कि पेय है जल है। तो इस प्रकार से इसकी बहुत कम लवणीय जल है जो कि मानव पी करके अपना जीवन जी सकता है। अलवणीय जल पीने से मानव का जीवन संभव नहीं है। मानव बीमारियों के से ग्रसित हो जाएंगे और जीवन छिन जाएगा। तो इसलिए इस जल को संरक्षण के हम लोगों को उपाय का वर्णन करना है। इसमें क्या है कि हम लोगों को आवश्यकता से अधिक जल का बर्बादी नहीं करना चाहिए। कम से कम जल में खाना बनाना, बर्तन साफ करना, कपड़ा का सफाई करना, स्नान करना चाहिए। दूसरा, स्नान करने के बाद जो नल है उस नल को ठीक से बंद कर दें ताकि उससे बूंदे बूंद पानी जल टपकता न रहे। इस प्रकार से बूंदे बूंद अगर पानी टपकते रहता है तो एक वर्ष में एक नल जो है वह 1200 लीटर जल का बर्बादी करता है। तो इस प्रकार से जल को बचाव करना चाहिए सूरज। दूसरा, सिंचाई का कार्य में भी यही अलवणीय जल का ही प्रयोग किया जाता है। तो हम लोगों के ऐसा विधि से जल का सिंचाई करना चाहिए ताकि जल की बर्बादी नहीं हो। इसके लिए हम लोग को टपकन विधि या पाइप का प्रयोग करके और करना चाहिए ताकि यह जल बर्बाद न हो सके। सीधा सिंचाई पर जल का प्रयोग करके और बंद कर दे। इस प्रकार से जल संरक्षण के उपाय हैं और उसका वर्णन करना है, लिखना है। इसके बारे में आप लोग स्वयं लिखिएगा।